नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के ऊपर आधारित कुछ जरूरी प्रश्न करें। और पहला प्रश्न जो हमारे पास यहाँ दिया गया है वो है 3x बराबर y plus five five x minus y बराबर इलेवन। ये जो रैखिक समीकरण युग्म है इसका हमें विलोपन विधि से हल करना है। तो हल करने का आशय ये है कि हमें x और y के मान को निकालना है। तो चलिए आइए विलोपन विधि का प्रयोग करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे युग्म को एक बार लिख लें। और युग्म को हम ऐसे लिखेंगे कि हमारे पास जो चर पद हैं वो एक तरफ आ जाएं। तो ऐसा करने के लिए इस वाले समीकरण में मैं दोनों तरफ y को घटा देती हूँ। तो दाईं तरफ से जो y है वो घट जाएगा और बाईं तरफ मुझे 3x माइनस वाई मिल जाएगा। और अगर मैं दूसरे समीकरण को देखूं तो उसे मुझे ऐसा कोई बदलाव नहीं करना पड़ेगा उसमें, क्योंकि उसमें पहले ही दोनों चरपद एक तरफ हैं बराबर चिन्ह के। अब विलोपन विधि का प्रयोग करना है और यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारे लिए विलोपन विधि का प्रयोग करना काफी आसान है, क्योंकि हमारे पास जो y है उसका गुणांक जो है वो यहाँ पे समान ही है। और क्यों ना अब हम सिर्फ इन दोनों समीकरण को घटा लें। तो अगर हम यहाँ देखें तो क्या बचेगा, तो जो इन पदों में हमारे पास चर x आ रहा था उनमें हमें 3x माइनस फाइव एक्स बचा और यहाँ पे माइनस वाई और प्लस वाई कैंसिल हो जाएगा और फिर हमें पाँच माइनस ग्यारह मिला। तो इस प्रकार चिन्ह का ध्यान रखते हुए हम कहेंगे कि माइनस दो एक्स बराबर माइनस छः हो गया। इस पूरे ही समीकरण में अगर हम माइनस दो से भाग दे लें तो माइनस छः बटा माइनस दो और जो कि तीन आ जाएगा। और जैसे ही हमें x का मान तीन मिल गया, हम इसको यहाँ पे रख के y निकाल सकते हैं। तो तीन गुना तीन माइनस वाई बराबर पाँच आ जाएगा, जो कि है नौ माइनस वाई बराबर पाँच। अगर हम दोनों तरफ़ y को जोड़ दें तो हमारे पास नौ बराबर पाँच प्लस वाई आ जाएगा। अगर हम पूरे समीकरण में से पाँच का घटा कर दें, घटाव कर दें तो नाइन माइनस पाँच बराबर y आ जाएगा और जिसका आशय ये हुआ कि y का मान चार है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि दिए गए जो चर पद थे वो आ गए x बराबर तीन और y बराबर चार और यहाँ पे हमें विलोपन विधि का प्रयोग करने को कहा गया था। चलिए आइए अगला प्रश्न देखते हैं। और यहाँ पूछा गया है कि c का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए दिए गए युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ये समझ आना चाहिए कि ये जो प्रश्न है वो आधारित है बीजगणितीय रूप से इस युग्म के अध्ययन करने के ऊपर। यहाँ हमसे हल निकालने को नहीं कहा गया, यहाँ हमसे c का मान पूछा गया है और उसके लिए हम सिर्फ़ इन दोनों ही जो समीकरण है उनका अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम ऐसा करते हैं कि दोनों समीकरणों को यहाँ पे लिख लेते हैं और जो हमारे पास यहाँ पे समीकरण युग्म दिया गया है उसको मानक रूप के समीकरण युग्म से मेल कराते हैं। और क्योंकि हमारे पास अच्छी बात यह है कि जो दोनों ही समीकरण दिए गए हैं उसमें सारे पद जो हैं वो बराबर साइन के एक ही तरफ़ हैं, तो हमें इसमें कोई भी बदलाव नहीं करना पड़ेगा। और अगर हम पहले समीकरण को इस समीकरण से मेल कराएँ तो हमको यहाँ से मिल जाएगा कि गुणांकों का मान क्या है। तो a1 का मान c है, b1 का मान तीन हो जाएगा और c1 का मान थ्री माइनस सी। देखिए मैंने कैसे निकाला, a1 जो है वो x का गुणांक है, b1 जो है वो y का गुणांक है और c1 हमारे पास अचर पद है। इसी प्रकार आप दूसरे वाले समीकरण को किससे मेल करा लें, मानक रूप के समीकरण से। और इस तरह से हमने दूसरा समीकरण कहा तो सब जगह ये दो दो लिख लिया। और जब हम मेल कराएँगे तो हमको x का गुणांक जो कि a2 है वो 12 मिल जाएगा, Y का गुणांक जो कि b2 है वो c मिल जाएगा और अचर पद जो कि c2 है वो माइनस सी मिल जाएगा। तो इतना करने के बाद हम हमें ये देखना है कि अपरिमित रूप से अनेक हल होने के लिए हमारे पास क्या शर्त होती है और अपरिमित रूप से अनेक हल होने के लिए हमारे पास शर्त होती है कि जो भी हमारे पास a1 और a2 है, अगर हम उसका अनुपात लें, b1 और b2 है, अगर हम उसका अनुपात लें, और c1 और c2 है, अगर हम उसका अनुपात लें तो ये बराबर ही आए। तो चलिए आइए यहाँ पे हमने जो ऊपर मान निकाले वो रख देते हैं। तो a1 का मान है c, a2 का मान है 12, b1 का मान है 3 और b2 का मान है c। तो एक बार अगर हम इसका हल करें तो पूरे समीकरण में c से गुना कर लें तो c स्क्वायर बटे बारह बराबर तीन आ जाएगा और फिर इसमें बारह से गुना कर लें तो c स्क्वायर बराबर छत्तीस आ जाएगा। और क्योंकि हमें c का मान निकालना है तो हम इस वाले समीकरण में वर्गमूल ले लेते हैं। तो अगर हम 36 का वर्गमूल लेंगे तो हमें प्लस माइनस छः मिलेगा। तो इस तरह से हमारे पास c का मान कितना आ गया, प्लस माइनस छः आ गया। तो यहाँ पे हमारे पास दो मान आ रहे हैं c के, और हमें एक बार ऐसा करना चाहिए कि ये देख लेना चाहिए कि क्या यही दोनों मान आ रहे हैं अगर हम C1 और C2 का भी अनुपात लें, क्योंकि ये यहाँ पे इस बात को देखना भी बहुत जरूरी है कि जो अनुपात C1 और C2 का है वो भी इन्हीं अनुपातों के बराबर आएगा। तो मान लेते हैं कि B1 और B2 के अनुपात से ही हम C1 और C2 के अनुपात को मेल कराते हैं और एक बार देखते हैं कि इससे हमें क्या C का मान मिलेगा। तो दोनों तरफ अगर हम C को गुणनफल कर दें तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री माइनस सी और बटे में माइनस वन। अगर हम पूरे ही गुणनफल कर दें माइनस एक से समीकरण का तो माइनस तीन बराबर तीन माइनस सी आ जाएगा। अगर पूरे समीकरण में तीन जो है वो योग कर दें तो माइनस तीन और तीन का अगर हमने योग किया तो तीन प्लस तीन माइनस सी आ जाएगा और जो कि हमें देगा शून्य बराबर छः माइनस सी। अगर हम पूरे ही समीकरण में सी का योग कर दें तो सी का मान छः आ गया। तो उत्तर में हम ये लिखेंगे कि सी का वही मान जो है वो यहाँ पे माना जाएगा जो कि दोनों ही शर्तों पे सही बैठे, और दोनों शर्तों पे सही बैठने वाला सी का मान है छः। तो उत्तर हमारे पास क्या हो गया कि सी का मान छः होगा अगर हम अपरिमित रूप से अनेक हल चाह रहे हैं तो। चलिए आइए अगला प्रश्न देखते हैं। ऋतु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल दो घंटे में 4 किलोमीटर तैर सकती है।
उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात करें। तो ऐसा करते हैं कि यहाँ पे एक हम चित्र बना लेते हैं इसे बेहतर समझने के लिए। कोई धारा है जो इस तरह से बह रही है। अब अगर धारा बह रही है तो उसमें जो पानी होगा उसका बहाव भी किसी एक तरफ़ होगा। और अब ये कहा जा रहा है कि ऋतु जो है वो धारा के अनुकूल बह रही है। तो मान लेते हैं कि अगर ये जो पानी है वो स्थिर होता तो धारा में अगर ऋतु प्रयास करती इस तरफ़ अनुकूल आने का तो जो भी उसकी खुद की तैरने की गति होती वो उसी हिसाब से आ जाती। मतलब पानी के बहाव का कोई असर ही ना होता अगर पानी स्थिर होता। तो मान लेते हैं कि उस शर्त पे जो ऋतु है उसका जो चाल है वो x किलोमीटर प्रति घंटा है। तो हमने क्या माना कि ऋतु की स्थिर धारा में जो तैरने की चाल है वो है x किलोमीटर पर आवर। और फिर हम ये मान लेते हैं कि जो धारा है उसका बहाव है y किलोमीटर पर आवर। तो आप खुद ही ये बात समझ सकते हैं कि अगर हम धारा के अनुकूल जाते हैं तो हमारे पास जो गति है वो बढ़ जाती है। तभी तो हम अपने आप को रोकने का प्रयास करते हैं अगर बहाव बहुत ज़्यादा होता है। आपने खुद भी ये महसूस किया होगा। तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि अगर हमारी खुद की गति x किलोमीटर पर आवर है और धारा की गति y किलोमीटर पर आवर है और हम धारा के अनुकूल ही जा रहे हैं तो हमारी जो गति है वो बढ़ जाएगी और अब हो जाएगी x plus y kilometre per hour. और ये कब हो रहा है? जब हम धारा के अनुकूल चल रहे हैं। अब देखिए, अगर हम धारा के प्रतिकूल चलेंगे तो क्या होगा? तो जैसा कि आपने महसूस भी किया होगा कई बार कि अगर हम पानी के बहाव के प्रतिकूल चलते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा प्रयास करना पड़ता है यहाँ पे तैरने के लिए या दूसरी तरफ़ कहने जाने के लिए। तो मान लीजिए कि हम यहाँ हैं, धारा इस तरह आ रही है और अब हमारी जो गति है, अगर पानी स्थिर होता तो x किलोमीटर पर आवर है, परंतु क्योंकि यहाँ पे धारा है तो इस वजह से हमारी जो गति है वो कम हो जाएगी। और कितनी कम हो जाएगी? वो y कम हो जाएगी। तो अब हमारी गति हो जाएगी x minus y kilometre per hour. तो ये कब हुआ? जब हम धारा के प्रतिकूल जाना चाह रहे हैं। तो मुझे आशा है आपको ये बात अच्छे से समझ आ गई कि अगर हम धारा के अनुकूल जाते हैं तो हमारी गति बढ़ जाती है और कितनी बढ़ जाती है? जितनी भी धारा की बहाव की गति है। अगर हम धारा के प्रतिकूल जाते हैं तो हमारी गति घट जाती है और अगर हमारी गति x है स्थिर धारा में तो अब हमारी गति हो जाती है x माइनस वाई।
अब देखिए प्रश्न में क्या कहा गया है। प्रश्न में ये कहा जा रहा है, ऋतु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल दो घंटे में 40 किलोमीटर तैर सकती है। उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे एक जो सूत्र है वो ये हम इस्तेमाल करेंगे कि अगर हम किसी भी चीज की चाल की बात करते हैं तो वो उसकी दूरी और समय का अनुपात हो जाता है। और यहाँ पे हमसे ये कहा गया है कि चाल जो अनुकूल धारा में है तो वो हमने देखा कितनी थी, x plus y kilometre per hour. इसमें दूरी तय कर रही है ऋतु 20 किलोमीटर और समय उसको लग रहा है दो घंटे का। तो इससे हमें ये पता चल गया कि x प्लस वाई का जो मान है वो है 10। अब दूसरी बार हमें ये बताया गया है कि प्रतिकूल वो दो घंटे में चार किलोमीटर तैर सकती है, तो प्रतिकूल गति कितनी है, x माइनस वाई, और इसमें दूरी कितनी है चार किलोमीटर और समय दो। तो इसका आशय ये हुआ कि x माइनस वाई का मान दो आ गया। अब आप देख सकते हैं कि आपको दो चर वाला एक रैखिक समीकरण युग्म मिल गया और इसको हम बहुत ही आसानी से विलोपन विधि से भी हल कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो y है उसके गुणांक बराबर और विपरीत आ रहे हैं। तो अगर हम इसका योगफल देखेंगे तो देखते हैं क्या आएगा। तो मैं इसको बस इस तरह से लिख लेती हूँ और मेरे लिए आसान पड़ेगा कि मैं इसको इस तरह से योगफल लूँ। तो x और x का योगफल दो एक्स प्लस वाई और माइनस वाई का योगफल शून्य, दस और दो का योगफल बारह। अगर हम पूरे ही समीकरण में दो से भाग दे देंगे तो x का मान जो है वो छह आ जाएगा। और क्योंकि हमारी इकाई थी किलोमीटर पर आवर, तो ऋतु की जो गति है अगर वो स्थिर पानी में चलती तो वो छह किलोमीटर प्रति घंटे में तैर सकती थी। मतलब छह किलोमीटर की दूरी एक घंटे में वो तैर लेती इस धारा में, अगर जो पानी है वो स्थिर होता। और अगर हम पानी की यहाँ पे जो दर है, जो चाल है वो निकालना चाहें तो हम इस पहले जो समीकरण है उसमें लिख देते हैं सिक्स प्लस वाई बराबर टेन के, और दोनों तरफ अगर हम छह को घटा दें तो y हो जाएगा चार और ये आ रहा है किलोमीटर पर आवर। तो इस तरह से हमें ये पता चल गया कि ये जो पानी है उसका बहाव कितना हो गया, फोर किलोमीटर पर आवर।
तो मुझे आशा है आपको ये प्रश्न भी अच्छे से समझ आया होगा। आइए एक और प्रश्न का हल करें। और यहाँ हमें कहा गया है कि P के किन मानों के लिए निम्न समीकरण के युग्म का एक अद्वितीय हल है। तो हमसे ये पूछा गया है कि ये जो युग्म हमें दिया गया है, उसका एक अद्वितीय हल कब होगा? तो हमें मालूम है कि अद्वितीय हल होने के लिए a1 और a2 का अनुपात b1 और b2 के अनुपात के बराबर नहीं होना चाहिए। और अब हमारे पास यहाँ पे जो ये समीकरण दिए गए हैं, आइए इनका जो मेल कराएँ हम किससे, मानक रूप के समीकरण से, और वहाँ से हम निकाल लें कि गुणांकों का मान क्या होगा। तो अगर हम पहले समीकरण को मेल कराएँ तो हमें a1 का मान x का गुणांक चार मिल जाएगा, b1 का मान y का गुणांक p मिल जाएगा और c1 जो कि अचर पद है वो आठ मिल जाएगा। इसी प्रकार अगर हम दूसरे समीकरण को मेल कराएँ मानक रूप के समीकरण से तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा कि a2 का मान दो है, b2 का मान दो है और अचर पद भी हमारे पास दो है। अब चूँकि हमें सिर्फ़ a1 और a2 का अनुपात देखना है तो वो हो जाएगा चार बटे दो और वो बराबर नहीं होना चाहिए b1 और b2 के अनुपात के, जो कि है p बटे दो। अगर हम इस पूरे समीकरण में दो से गुणन कर दें तो गुना करने पे हमें चार जो है वो p के बराबर नहीं होना चाहिए, या हम ज़्यादा इसका मतलब सही रहेगा अगर हम कहें कि p जो है वो चार के बराबर नहीं होना चाहिए। तो हमारे पास यहाँ पे अद्वितीय हल अगर हम चाहते हैं कि इस दिए गए समीकरण युग्म का हो तो आप p को चार न लेकर के कुछ भी और ले लीजिए तो आपको एक अद्वितीय हल मिल जाएगा। चलिए आइए एक और प्रश्न देखते हैं और यहाँ हमसे कहा गया है, दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए, ऐसी संख्याएँ कितनी होंगी। तो काफ़ी रोचक प्रश्न है ये, और पहले आइए इस प्रश्न का अर्थ समझते हैं कि क्या है। तो दो अंकों की एक संख्या तो दो अंकों की एक संख्या मान लीजिए तेईस, और उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या तो मान लीजिए वो हो जाएगी इस केस में बत्तीस। उनका योग छाछठ ही दिया गया है तो यहाँ पे जैसे इसका योग आ जाएगा। तो मैं आपको बस इस उदाहरण से ये बताना चाह रही हूँ कि प्रश्न में क्या कहा जा रहा है कि हमारे पास कोई एक संख्या है जो कि दो अंक की है और हम अगर उसको उलट दें तो जो हमें संख्या मिलेगी, हम उसका अगर योगफल करेंगे तो हमें छाछठ मिलेगा। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है तो संख्याएँ ज्ञात कीजिए। तो मान लेते हैं कि मेरे पास जो संख्या है उसके जो अंक हैं वो हैं x और y और यहाँ पे मैंने इस तरह से लिखा है कि ये जो है वो इकाई अंक है और जो दहाई का अंक है वो x है। तो ये x, y लिख करके असल में हम सिर्फ़ एक अंक को दर्शाते हैं, मगर उस अंक की जो हम मान की बात करें वो हम निकालते हैं जब हम उसकी जो जगह है उसके अनुसार उसमें गुणनफल कर दें। तो अगर मैं उदाहरण के लिए आपसे कहूँ कि मेरे पास कोई संख्या है तेईस तो आप देखिए यहाँ पे लिख रहे हैं तीन इकाई की जगह पे और दो दहाई की जगह पे। अंक आपने दो और तीन ही लिखे, परंतु अगर तेईस की हम मान की बात करें तो आप कहोगे कि वो है दो गुना दस और इसमें इकाई अंक जोड़ देना। तो वही मैंने लिखा कि अगर मैंने कोई एक संख्या ले ली एक्स वाई तो उसकी जो मान है उसका आशय होगा टेन एक्स प्लस वाई इस प्रकार से। अब क्या कह रहे हैं कि इसकी अंक उलट कर जो बनी संख्या तो अंक उलट कर जो संख्या बनेगी वो होगी हमारे पास वाई एक्स और वाई एक्स के मान क्या होगा? टेन को हम वाई से गुणन करके फिर एक्स जोड़ दें। तो एक बार यहाँ पे लिख लेते हैं टेन वाई प्लस एक्स और ऊपर एक बार हम यहाँ पे लिख लेते हैं टेन एक्स प्लस वाई। अब प्रश्न क्या कह रहा है कि इन दोनों ही संख्याओं का जो योग है वो छाछठ है। तो हम यहाँ लिख लेते हैं कि प्रश्न के अनुसार टेन एक्स प्लस वाई और योगफल हमें लेना है टेन वाई प्लस एक्स और ये कितना है प्रश्न के अनुसार छाछठ। तो आइए इसको सरल पदों में लिख लें तो ये आ जाएगा eleven x plus eleven y बराबर सिक्सटी सिक्स और अगर हम पूरे ही समीकरण में ग्यारह से भाग दे दें तो x प्लस वाई का मान छः आ जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक रैखिक समीकरण आ गया जो कि दो चर में है। अब दूसरा यहाँ पे जो शर्त यहाँ पे दी गई है वो ये, यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो मान लेते हैं कि दो संख्याएँ और इनका अंतर जो है वो दो है। यहाँ पे मैंने ये माना कि जो मैंने संख्या ली थी उसका दहाई अंक बड़ा है, बट प्रश्न में ऐसा कुछ नहीं कहा गया, तो इसलिए हम उस बात को भी आगे ध्यान देंगे। परंतु अभी हम यहाँ पे मान लेते हैं कि दिहाई अंक बड़ा है, तो दहाई अंक बड़ा होने की वजह से मैंने दहाई और इकाई अंक के बीच का जो अंतर है वो दो लिख दिया। और अब मेरे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म एक आ गया। तो आइए इसको हम पहला रैखिक समीकरण कह लें और इसको दूसरा रैखिक समीकरण कह लें। और यहाँ पे फिर से मैं विलोपन विधि का प्रयोग कर सकती हूँ और सिर्फ मैं पहली और दूसरे जो समीकरण है उनका अगर योगफल निकालूं तो देखिए x प्लस वाई का मान छः है X माइनस वाई का मान दो है और अगर इन दोनों को ही मैं योग कर दूं तो टू एक्स आ जाएगा, ये हट गया और ये आठ। अगर पूरे समीकरण में दो से हम भाग दे दें तो ये हो जाएगा चार। तो आपके पास x का मान कितना आ गया? चार आ गया। और अब हमें y का मान निकालना है। तो अगर हम पहले वाले समीकरण में x का मान चार रख दें तो चार प्लस वाई बराबर छः है। पूरे समीकरण में से अगर हम चार को घटा दें तो सिक्स माइनस फोर बराबर टू आ जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास y का मान दो आ गया। तो आपके पास अभी प्रश्न हल नहीं हुआ है, आपको x और y तो मिल गया, मगर आपने जो संख्या मानी थी वो थी xy। तो हम उसको कैसे लिखेंगे? चार और दो। चार हमने माना था दहाई अंक और दो हमने माना था इकाई अंक। अब मान लीजिए कि मैं ये कहती हूँ कि हमारे पास जो इकाई अंक है वो दहाई अंक से बड़ा है, तो दूसरी संख्या क्या हो सकती है? चौबीस। और ये भी इस बात को, इन शर्तों के ऊपर सार्थक बैठेगी, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इस बार भी अंकों का जो अंतर है वो दो है और अगर आप इसके अंक उलट करके जो संख्या बनेगी उसका इससे योगफल लेंगे तो छाछठ ही आएगा। तो ऐसी कितनी संख्याएं हैं? उसका उत्तर हो गया कि ऐसी हमारे पास दो संख्याएं हैं, एक है बयालीस और दूसरी है चौबीस। आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।